So hi guys, welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं निफ्टी बैंक के ऊपर नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए मेरे क्या व्यूज़ रहेंगे, सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल क्या रहेगा, आज क्या क्या हुआ है मार्केट में और आगे आने वाले सेशंस में और क्या क्या हो सकता है, इन सब के ऊपर आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो भी लोग इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और इस चैनल के ऊपर अभी नए आए हैं, उन लोगों को मैं बताना चाहूँगी, मैं इस चैनल पे निफ्टी बैंक निफ्टी के ऊपर एनालिसिस वीडियो अपलोड करती हूँ और शेयर मार्केट के रिलेटेड सारी अपडेट, सारी न्यूज़ आपको मेरे चैनल के ऊपर मिल जाएगी। तो अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए। और अगर आप निफ्टी बैंक निफ्टी के इंडेक्स के ऑप्शंस के अंदर ट्रेड करना चाहते हो और डेली मिनिमम तीन से चार हज़ार तक का प्रॉफिट बनाना चाहते हो तो आप मेरा प्रीमियम टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी फीस सिर्फ और सिर्फ four thousand rupees per month है। और इसमें आपको बेनिफिट्स क्या मिल रहे हैं, तो आपको यहाँ पे निफ्टी बैंक निफ्टी के लिए कॉल्स तो मिलते हैं, साथ में आपको एक चार्ट भी प्रोवाइड किया जाता है जहाँ पे सपोर्ट रेजिस्टेंस के लाइंस ड्रॉ किए हुए होते हैं ताकि आपको समझने में आसानी हो सके कि मार्केट सपोर्ट कहाँ पे ले रहा है और रेजिस्टेंस कहाँ पे फेस हो रहा है, और उस हिसाब से हम लोग कॉल देते हैं। साथ में आपको यहाँ पे स्टॉक्स भी मिलेंगे अपने पोर्टफोलियो में ऐड करने के लिए। Fix stop loss and target दिया जाता है और लाइव मार्केट में सपोर्ट मिलता है। तो यहाँ पे आपको four thousand rupees per month में सीखने भी मिल रहा है, प्रैक्टिकल ट्रेडिंग भी हो रही है और अर्निंग्स भी हो रही है। और ये बात नहीं है कि हमें कभी लॉस नहीं होता है, लेकिन जो लॉस हुआ है वो रिकवर कैसे करते हैं ये हम लोग को ज़्यादा पता है और यहीं पे आपको ये सीखने भी मिलेगा ताकि आगे चलकर आपको मेरी ज़रूरत ना पड़े। तो यही मोटिव रहता है मेरा। प्रोसीजर एकदम सिंपल है, आपको इस यू पी आई I D पे पेमेंट सेंड करना है या फिर इस क्यू आर कोड को स्कैन करके पैसे भेज दे रहे हैं। पैसे सेंड होने होने के बाद आपको इस नंबर के ऊपर व्हाट्सएप कर देना है। इसी नंबर के ऊपर आपको पेमेंट का स्क्रीनशॉट, अपना नाम और नंबर भेज देना है। सब साथ में ही भेज दिया करो, मेल पे मत भेजो। ये जो नंबर दिया है इसी नंबर पे व्हाट्सएप करो। अगर आपको कोई और पेमेंट डिटेल्स चाहिए तो भी आप मुझे यहीं पे पूछ सकते हो। आपको कुछ भी डाउट रहेगा तो भी यही यहीं पे व्हाट्सएप करिएगा, कॉल मत कीजिएगा, मैं कॉल नहीं उठाने वाली और बहुत सारे लोग फिर कॉल करने लगते हैं, तो प्लीज़ ऐसा मत कीजिएगा। जो भी आपका डाउट है वो डायरेक्टली पूछे पूछिएगा व्हाट्सएप के ऊपर ताकि मुझे बताने में आसानी हो सके, क्योंकि दिन भर में सौ मैसेज मैसेजेस आते हैं जिसका रिप्लाई करना पॉसिबल नहीं होता है, लेकिन मैं ट्राई करती हूँ। और बीच बीच में ऐसे कॉल्स वगैरह आएंगे तो फिर वो जो मैसेजेस है वो इग्नोर हो जाएंगे। तो ये बात का ध्यान रखिएगा। और ये जो पब्लिक चैनल है, पब्लिक Telegram channel, जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, यहाँ पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी और यहाँ पे आपको एवरीडे डेमो कॉल भी मिलेगा। तो मैं एवरीडे यहाँ पे डेमो कॉल प्रोवाइड करती हूँ और जो डेमो कॉल प्रोवाइड करती हूँ उसके लिए स्टॉप लॉस नहीं देती हूँ। तो स्टॉप लॉस आप अपने रिस्क के हिसाब से रखिएगा, स्टॉप लॉस को फॉलो करना मत भूलिएगा ताकि आपका बहुत बड़ा नुकसान होने से बच जाए। तो आज प्रीमियम ग्रुप के अंदर एक्सपायरी और मंथली दोनों में जो हमने कॉल्स प्रोवाइड किए थे वो मॉर्निंग में एक दो कॉल्स जो जो थे वो लॉस में थे, लेकिन बाकी के जो सारे कॉल्स थे वो हमारे प्रॉफिटेबल रहे हैं। और यहाँ पे मैं सीधी बात करती हूँ, जो सच है वो बताती हूँ। ऐसा नहीं कि मैं hundred percent sure shot guarantee आपको दूंगी कि नहीं यहीं पे आपको प्रॉफिटेबल कॉल्स ही मिलेंगे, लेकिन जो कॉल्स लॉस में है उसको रिकवर करके फिर प्रॉफिट में कैसे बदलना है ये आपको यहाँ पे सीखने भी मिलेगा और आपको प्रॉफिट भी डेली होगा ही होगा अगर आप प्रॉपर ट्रेडिंग करते हो तो। तो ये बात का ध्यान रखिएगा। और आपको I hope कि समझ में आ चुका होगा कि प्रीमियम ग्रुप के अंदर आपको बेनिफिट्स क्या मिलते हैं। तो अभी हम लोग चालू करते हैं निफ्टी बैंक का एनालिसिस। तो बैंक निफ्टी की क्लोजिंग आई है thirty eight thousand five sixty के पास। तो आज की एक्सपायरी तो निगेटिव रही और मैंने आपसे क्या कहा था इस कैंडल के समय, मैंने कहा था कि अगर निफ्टी बैंक ये लेवल तोड़ता है, इस कैंडल का लो ब्रेक करता है, तो यहाँ से निफ्टी बैंक हमें thirty eight thousand five hundred और थर्टी एट थाउजेंड के तरफ भी गिरता हुआ दिखाई दे सकता है। तो इस कैंडल को तोड़ने के बाद निफ्टी बैंक ने thirty eight thousand five hundred के सपोर्ट को आज टेस्ट किया और आज टेस्ट करने के बाद निफ्टी बैंक ने thirty eight thousand three fifty तक गिरावट दिखाई थी इंट्राडे में। लेकिन अभी अगर देखें तो क्लोजिंग बेसिस के ऊपर कैसे तैसे करके इस कैंडल के लो के ऊपर क्लोजिंग देने में मैनेज तो कर लिया है, क्योंकि मैंने क्या कहा था कि अगर ये भी लो टूटा, अगर इस लो के नीचे क्लोजिंग बेसिस के ऊपर बैंक निफ्टी गया तो यहाँ से और ज्यादा मेजर डाउनफॉल होगा और हजार डेढ़ हजार पॉइंट्स निफ्टी बैंक हमें गिरता हुआ दिखाई दे सकता है। तो और ये भी बात थी कि रिकवरी भी थर्टी एट थाउजेंड और थर्टी नाइन थाउजेंड इसी बीच में होगी। तो अभी भी डाउन साइड के लिए थर्टी एट थाउजेंड और thirty eight thousand one hundred का सपोर्ट बना हुआ है। और आज की बात करें तो thirty eight thousand three fifty के सपोर्ट से निफ्टी बैंक ने हमें अच्छी खासी रिकवरी दिखाई और क्लोजिंग बेसिस के ऊपर पाँच सौ का लेवल होल्ड रखा है। तो अगर निफ्टी बैंक thirty eight thousand three fifty के सपोर्ट को रिस्पेक्ट करता है आगे आने वाले सेशंस में, तो यहाँ से पॉसिबिलिटीज है निफ्टी बैंक हमें जल्द ही थर्टी नाइन थाउजेंड और थर्टी नाइन थाउजेंड फाइव hundred के ऊपर फिर से जाता हुआ दिखाई दे सकता है।
अभी यहाँ पे इम्पोर्टेंट है कि इस लेवल के ऊपर thirty nine thousand five hundred and six hundred के ऊपर एक पॉजिटिव कैंडल फॉर्म करे निफ्टी बैंक एक से दो सेशन के लिए, तभी कुछ रिकवरी के चांसेस बने हुए हैं। फिर से एक बारी बैंक निफ्टी के अंदर फिर हम लोग फोर्टी थाउजेंड और फोर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक के लेवल्स जो है वो देख सकते हैं। ऑप्शन चेन डेटा अगर देखें नेक्स्ट एक्सपायरी का निफ्टी बैंक के लिए, तो नेक्स्ट एक्सपायरी का ऑप्शन चेन डेटा है मेरे सामने। कॉल साइड में सबसे ज्यादा जो ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है वो बना हुआ है थर्टी नाइन थाउजेंड के ऊपर, और कॉल साइड में अगर देखें तो thirty eight thousand five hundred के ऊपर ट्वेंटी एट थाउजेंड का ओपन इंटरेस्ट है और ट्वेंटी एट थाउजेंड की राइटिंग है। सामने देखें तो ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड का ओपन इंटरेस्ट है और ट्वेंटी थ्री थाउजेंड की राइटिंग है। तो अगर डिफरेंस की बात करें तो डिफरेंस उतना नहीं है। कल भी मैंने आपसे कहा था कि निफ्टी बैंक के लिए देखिए पुट साइड में उतना बढ़िया सपोर्ट नहीं दिख रहा है। थर्टी नाइन थाउजेंड के पास था कल निफ्टी बैंक और यहाँ पे डिफरेंस उतना बढ़िया नहीं था, तो सपोर्ट उतना अच्छा नहीं बन पा रहा है निफ्टी बैंक के लिए। तो यहाँ से चांसेस है निफ्टी बैंक के थर्टी एट थाउजेंड और thirty eight thousand three hundred तक गिरने के। तो थोड़ा केयरफुली ट्रेड कीजिएगा और टाइम टाइम पे प्रॉफिट भी बुक कर लीजिएगा। अगर आप सोचोगे कि नहीं मैं थर्टी एट थाउजेंड की तरफ प्रॉफिट बुक करता हूँ तो यहाँ से मार्केट यू टर्न भी ले सकता है, तो थोड़ा केयरफुल रहिएगा मार्केट के अंदर। अभी मेरे सामने निफ्टी बैंक का one day candlestick pattern chart है और यहाँ से आगे सपोर्ट और रेजिस्टेंस की बात करें तो देखिए फर्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा thirty eight thousand three fifty, जैसे मैंने आपको अभी बताया। अगर निफ्टी बैंक इस लेवल को ब्रेक करता है तो यहाँ से एक पैनिक सेलिंग हमें देखने को मिलेगा, जो निफ्टी बैंक को thirty eight thousand one one zero and thirty eight thousand fifty के तरफ गिरा सकता है। फिर नेक्स्ट क्रूशियल सपोर्ट लेवल यहीं पे है निफ्टी बैंक के लिए। अगर यहाँ पे नहीं रुकता है निफ्टी बैंक तो नेक्स्ट सपोर्ट लेवल रहेगा thirty seven thousand eight fifty का लेवल। अपसाइड की बात करें तो देखिए अपसाइड के लिए अभी फर्स्ट जो रेजिस्टेंस रहेगा वो रहेगा thirty eight thousand seven fifty का लेवल। अगर इसके ऊपर निफ्टी बैंक सस्टेन कर लेता है तीस से चालीस मिनट के लिए तो यहाँ से निफ्टी बैंक हमें thirty nine thousand fifty and thirty nine thousand one fifty के तरफ अपना नेक्स्ट मूवमेंट देता हुआ दिखाई दे सकता है। तो ये इम्पॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स हैं निफ्टी बैंक के लिए। तो जो भी लेवल्स बताए हैं अपने चार्ट के ऊपर मार्क कीजिएगा। आपको ट्रेडिंग के वक्त डेफिनेटली हेल्पफुल होगा। और कुछ भी अगर आपको डाउट रहता है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे पूछ सकते हो, मैं आपको आंसर कर दूंगी। व्हाट्सएप पे अवॉइड कर दीजिएगा क्योंकि मुझे दिन भर में बहुत सारे मैसेजेस आते हैं, सबको रिप्लाई कर पाना पॉसिबल नहीं है। और जो भी लोग एक्सपायरी के लिए पेमेंट कर रहे हैं उनको बता दूं कि आज कल कभी भी आप पेमेंट कर सकते हो नेक्स्ट एक्सपायरी के लिए, लेकिन आपको जो ग्रुप में ऐड किया जाएगा वो वेनसडे को किया जाएगा। तो वेनसडे को ट्राई कीजिएगा, बारह से पहले कीजिए पेमेंट ताकि मुझे ऐड करने में आसानी हो। सो, बस आज के लिए इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कर देना, यहाँ तक देखा है तो लाइक करके जाना, वीडियो अगर बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है तो शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ, जिनको भी ये वीडियो यूजफुल है उन सबके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना और उन सबको कहना इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and trade carefully.